करते हैं एक्सरसाइज 13.7 से क्वेश्चन नंबर 5। तो क्वेश्चन नंबर 5 के अंदर कह रहा है a conical pit of top diameter 3.5 metre is 12 metre deep, what is its capacity in kilolitres. तो इस क्वेश्चन को समझते हैं डायग्राम के थ्रू। तो यहाँ पर जैसे कि ये कॉनिकल पिट है, कॉनिकल पिट एक कॉनिकल गड्ढा होता है, तो यहाँ पे इसका डायमीटर दे रखा है 3.5 मीटर और जो हाइट है ये दिया हुआ है 12 मीटर। वॉल्यूम हमको पता करना है किलोलीटर के अंदर, मतलब जो कैपेसिटी है एक्चुअली में वो वॉल्यूम ही होता है, लेकिन किलोलीटर में हमें ये पता करना है। तो इट इज़ गिवन दैट कि जो डेप्थ है, डेप्थ मतलब जो उसकी गहराई है उसको हम हाइट से डिनोट कर सकते हैं एच से। तो जो एच है वो 12 मीटर है और जो डायमीटर है ये है 3.5 मीटर। तो सबसे पहले हम इस डायमीटर से रेडियस निकाल लेते हैं। तो देयरफॉर जो रेडियस हो जाएगा ये हो जाएगा 3.5 अपॉन टू मीटर। अब यहाँ पे जो वॉल्यूम है इस कोन का, कॉनिकल पिट का, volume of conical pit is equal to one by three pi R square H. तो वन बाय थ्री जो पाई है ये है ट्वेंटी टू बाय सेवन और रेडियस ये दिया हुआ थ्री पॉइंट फाइव अपॉन टू, क्योंकि रेडियस यहाँ पर आर स्क्वायर है तो इसको हम दो बार लिखेंगे, तो three point five upon two again multiply जो हाइट है ये दिया हुआ है 12 मीटर, तो 12 मीटर। अभी यहाँ पर अगर हम इस पॉइंट को हटाएंगे तो पॉइंट के बाद इधर भी एक नंबर है और इधर भी एक नंबर है, तो इसके नीचे हम 100 प्लेस कर सकते हैं इसकी जगह पे। अब यहाँ पे अगर हम इसको कैंसिल करें 3 से 12 को, तो थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व और टू टू ज़ा फोर, तो इसको हम इकट्ठे इससे कट कर देते हैं, तो सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव इधर भी कट हो गया। अब जो हमारे पास में बच गया है नंबर वो है twenty two multiply five multiply thirty five और नीचे से सिर्फ ये जो 100 है ये बच गया है। तो अब 22 को अगर हम 5 से अगर मल्टीप्लाई करें तो ये होता है 110 इंटू थर्टी फाइव और अपॉन में ये है 100, तो एक ज़ीरो से एक ज़ीरो अगेन यहाँ पर कैंसिल हो गया। अब अगर 35 को 11 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा 385 अपॉन 10 और अगर हम यहाँ पर इस, अ, 385 को 10 से अगर हम डिवाइड दें तो ये एक नंबर पहले यहाँ पे डेसिमल लग जाएगा, तो इसीलिए हम यहाँ पर इसको लिख सकते हैं thirty eight point five cubic metre. तो यहाँ पे जो ये आंसर है ये क्यूबिक मीटर में आया है, तो इसको हम लिख सकते हैं एज इट इज़ 38.5 किलोलीटर, क्योंकि जो 1 क्यूबिक मीटर होता है ये 1 किलोलीटर के बराबर होता है, तो इसीलिए यहाँ पर जैसे क्यूबिक मीटर है तो इसे हम सीधे किलोलीटर के साथ में रिप्लेस कर सकते हैं। तो जो हमारा आंसर है कैपेसिटी ऑफ, देयरफॉर जो कैपेसिटी है इस कॉनिकल पिट का, capacity of conical pit is 38.5 kilolitre, और ये हमारा आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन नंबर 5 का।